आज हम बात कर रहे हैं लीग के दसवें मैच की, जहां धमाकेदार कोलंबो स्ट्राइकर्स का मुकाबला दम्बुला सिक्सर्स से होगा। ये मुकाबला रंगिरी दम्बुला इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जाएगा, जो दम्बुला सिक्सर्स का होम ग्राउंड है। इससे निश्चित रूप से उन्हें थोड़ा फायदा मिल सकता है। इस वीडियो में power play score, toss winner, first innings का क्या स्कोर रहेगा, आज के मैच में कौन बाजी मारेगा, ये सारी जानकारी दी जा रही है। पिछले पांच मुकाबलों में दम्बुला का प्रदर्शन बेहतर रहा है। उन्होंने तीन बार जीत दर्ज की है, जबकि कोलंबो को सिर्फ दो जीत मिली है। गौर करने वाली बात यह है कि पिछले सीजन में दम्बुला ने दोनों मुकाबलों में कोलंबो को हराया था। अगर हम आंकड़ों को देखें तो कुल नौ मुकाबलों में से दम्बुला का पलड़ा भारी रहा है। उन्होंने छह बार जीत हासिल की है, जबकि कोलंबो सिर्फ तीन बार ही जीत पाया है। अब हम भारत के number one cricket match tipper द्वारा बताए गए आज के मेगा जैकपॉट क्रिकेट मैच की भविष्यवाणी पर आते हैं कि आज का मैच कौन जीतेगा। दिलचस्प बात यह है कि पहले बल्लेबाजी करते हुए दम्बुला का रिकॉर्ड काफी मजबूत है। उन्होंने इस स्थिति में पांच जीत दर्ज की है, जबकि कोलंबो सिर्फ एक बार ही जीत पाया है। मगर पीछा करते हुए कोलंबो का प्रदर्शन बेहतर रहा है। उन्होंने दो बार जीत हासिल की है, जबकि दम्बुला सिर्फ एक बार ही जीता है। इन खिलाड़ियों पर रखें नजर। शादाब खान, शानदार फॉर्म में चल रहे शादाब खान इस मैच में भी अहम भूमिका निभा सकते हैं। हालिया मैचों में लगातार विकेट चटकाने वाले इस गेंदबाज के इस मैच में भी दो से ज्यादा विकेट लेने की उम्मीद है। सदीरा समरा विक्रमा, कोलंबो के लिए लगातार रन बनाने वाले समरा विक्रमा ने चार मैचों में 124 रन बनाए हैं। मथीशा पथिरना, गेंदबाजी में मथीशा पथिरना का प्रदर्शन शानदार रहा है। उन्होंने 10 मैचों में 13 विकेट लिए हैं। कुसल परेरा, दम्बुला के लिए कप्तान कुसल परेरा ने आठ मैचों में 138 से ज्यादा की स्ट्राइक रेट से 238 रन बनाए हैं। मार्क चैपमैन, चैपमैन ने भी सिर्फ दो मैचों में 124 रन बनाकर प्रभावित किया है। अभी तक के प्रदर्शन को देखें तो कोलंबो स्ट्राइकर्स का पलड़ा भारी नजर आता है। उनके बल्लेबाज लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं दम्बुला को अपनी लय हासिल करने के लिए जूझना पड़ रहा है। अगर टॉस की बात करें तो आज के मैच में सिक्का किसके पक्ष में गिरेगा? हमारी 100% मैच भविष्यवाणी के अनुसार इस मैच में toss prediction, toss Colombo striker toss जीतेगी। टॉस की कोई रिपोर्ट या विश्लेषण नहीं होता है, बस एक अनुमान है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम बताएं। इस मैच में टॉस का अहम रोल रहेगा। जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पिच का बेहतर इस्तेमाल कर सकती है। हालांकि बाद के ओवरों में दम्बुला के गेंदबाज वापसी कर सकते हैं, लेकिन कोलंबो के आक्रामक बल्लेबाजों को रोकना उनके लिए चुनौतीपूर्ण होगा। यदि कोलंबो टॉस जीतता है तो वे पहले बल्लेबाजी करना चाहेंगे। वे शुरुआती ओवरों में आक्रामक क्रिकेट खेलकर रन बनाना चाहेंगे।
अगर कोलंबो स्ट्राइकर की टीम पहले बल्लेबाजी करती है, पहली पारी में छह ओवर के पावर प्ले में रंजीरी डंबुला इंटरनेशनल स्टेडियम डंबुला मैदान की पिच और पूर्व के मैचों में खिलाड़ियों के प्रदर्शन के आधार पर 41 टू 48 के बीच स्कोर कर सकती है। दूसरी ओर बीस ओवर की पहली पारी में लंबी पारी में स्कोर 152 टू 175 के बीच हो सकता है। लाइक, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में आपकी विनिंग टीम जरूर बताएं। यह निश्चित रूप से एक रोमांचक मुकाबला होने वाला है। दोनों ही टीमें जीत के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करेंगी। टॉस और पिच की स्थिति मैच के परिणाम को काफी हद तक प्रभावित कर सकती है। आइए देखते हैं कि कौन सी टीम इस रोमांचक मुकाबले में जीत हासिल करती है। Match report is Colombo Striker ये मैच जीतेगी।
दोस्तों, हमारी लगातार टॉस प्रेडिक्शन, मैच भविष्यवाणी, पावर प्ले स्कोर रन, पहली पारी में कितने रन बनेंगे, बैक टू बैक पास होती जा रही है। हमारी मैच भविष्यवाणी जानने के लिए हमारे Telegram लिंक से कनेक्ट होना है। वो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए Telegram लिंक पर क्लिक करके हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं।